नमस्कार, Upadhyay Learning Concepts में आपका स्वागत है। परसेंटेज का आज पार्ट सिक्स है। अगर आपने पिछले पार्ट अब तक नहीं देखे हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, जाके आप उन्हें देख लें। मैंने सारी चीज़ें बिल्कुल बेसिक से कराने का प्रयास किया है। अगर आपको फिर भी कोई डाउट आता है तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। चलिए आज शुरू कर देते हैं पास एंड फेल से रिलेटेड क्वेश्चन को। इसके बाद में हम जैसे ही मोस्टली आपके टाइप कवर हो पाएंगे तो फिर मैं आपको प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस कराऊंगा, जहां आपको पता लगेगा कि देखो हमने जो पढ़ा है उसका लेवल क्या था और एग्जाम में क्या लेवल आया है। ठीक है, देखो नो डाउट दो हज़ार सोलह में जब ntpc का एग्जाम हुआ था या पहले एग्जाम हुए थे तो अब तक लेवल धीरे धीरे बढ़ता जा रहा है। बात समझ रहे हैं ना आप? तो थोड़ा सा लेवल मैंने इस बार भी बढ़ाने का प्रयास किया है। कुछ क्वेश्चन CHSL के लिए हैं, कुछ जो CGL के जो छोटे क्वेश्चंस थे जो आने लायक हैं वो उनको लिया है। चलिए बिना देरी किए शुरू कर देता हूँ आज का पहला क्वेश्चन। पास फेल से रिलेटेड क्वेश्चन है। क्वेश्चन कह रहा है एक एग्जामिनेशन में एक हज़ार लड़के और आठ सौ लड़कियां हैं। भाई एक हज़ार तो लड़के हैं हमारे पास और आठ सौ हैं लड़कियां, गर्ल्स हैं हमारे पास एट हंड्रेड। यदि साठ प्रतिशत लड़के और पचास प्रतिशत लड़कियां उत्तीर्ण होती हैं तो कितने प्रतिशत छात्र अनुत्तीर्ण हुए या फेल हुए? लड़के कितने पास हो रहे हैं? साठ प्रतिशत, सॉरी लड़के कितने पास हो रहे हैं? साठ प्रतिशत। तो फेल कितने हुए? चालीस प्रतिशत लड़के फेल हो गए, क्योंकि मुझे तो फेल वाले चाहिए ना, पास वाले नहीं चाहिए। अगर आप पास वाले निकाल भी लेते हो तो आपको फिर टोटल में से पास वाले सब्ट्रैक्ट करके फेल वाले मिलेंगे। बात क्लियर हुई यहाँ तक? तो देखो एक हज़ार का आपको कितना प्रतिशत निकालना है? चालीस प्रतिशत, क्योंकि आपको फेल चाहिए और आपको पता है कि कितना आ जाएगा ये चार सौ। तो चार सौ तो लड़के फेल हो गए, लड़कियां फिफ्टी परसेंट पास हुई हैं तो फेल भी फिफ्टी परसेंट ही हुई होंगी। इसका मतलब क्या है कि चार सौ लड़कियां फेल हो गई। टोटल फेल कितने हुए? जब टोटल आप फेल की बात करोगे तो ये हुए हैं आठ सौ। ठीक है, यहाँ तक बात क्लियर हुई आपको। आउट ऑफ कितने पर? अट्ठारह सौ पे, भाई इंटू हंड्रेड परसेंट, परसेंटेज पूछा है ना आपसे तो ठीक है। आठ सौ बच्चे फेल हुए थे अठारह सौ पे, क्योंकि हज़ार लड़के और आठ सौ लड़कियां थी। अब देखो आठ बटे अठारह है, आप इसे सॉल्व करोगे तो चार बटे नौ आ जाएगा। अब आपको एक बात मैं बता चुका था कि eleven one by nine percent ये बात होती है वन बाई नाइन के, और ये आपको फोर बाई नाइन दे रखा है। इसका मतलब क्या है कि आपको परसेंटेज का फोर टाइम्स करना है। तो इसका मतलब अगर मैं इसका फोर टाइम्स करूंगा तो ये कितना हो जाएगा, forty four four by nine percent. तो forty four four by nine percent आपका आंसर आ जाएगा। इतने छात्र फेल हुए हैं। बस ये इतना सा था क्वेश्चन, उम्मीद करता हूँ समझ में आ गया होगा। इसे नोट करो, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, एक क्लास में साठ प्रतिशत स्टूडेंट पास हुए हैं हिंदी में, पैंतालीस प्रतिशत पास हुए हैं संस्कृत में, और दोनों विषयों में मिलाकर के हुए हैं पच्चीस प्रतिशत पास। ठीक है, तो what percent of student fail in both subject, यानी दोनों विषयों में कुल कितने विद्यार्थी फेल हुए हैं ये आपको बताना है। देखो मैं आपको ये वेन डायग्राम के मेथड से भी बता देता हूँ और डायरेक्ट वाले मेथड से भी बता देता हूँ। अगर आप डायरेक्ट लिखना चाहते हो तो डायरेक्ट ये होता है सिक्सटी प्लस के फोर्टी फाइव, जो कॉमन है उन्हें घटा दो तो ये आ जाएगा अस्सी। ठीक है भाई, पैंतालीस में से पच्चीस गया तो बीस और अस्सी आ जाएगा, अस्सी पास हुए हैं। ठीक है, तो भाई फेल दोनों विषयों में कितने हुए होंगे, फेल हुए होंगे हंड्रेड में से इसे घटा दो बीस आ जाएगा। बट ये क्या है, ये डायग्राम के माध्यम से पहले आप समझो इसे, उसके बाद में मैं इसको फिर से समझाऊंगा कि ये क्या है। यानी आपको करना कुछ नहीं है, बहुत आसानी से हो जाएगा। देखो ये है एक विषय के स्टूडेंट, ये है दूसरे विषय के स्टूडेंट, और ये जो एरिया है ये कॉमन है दोनों में। ठीक है, साठ परसेंट स्टूडेंट पास हुए हैं हिंदी में, तो अगर मैंने इसे हिंदी बना दिया तो ये साठ परसेंट हो गए। इसके बाद में फोर्टी फाइव परसेंट जो हुए हैं संस्कृत में, अगर ये फोर्टी फाइव मैंने यहाँ लिख दिया और ये है संस्कृत। ठीक है, अब इनमें से कह रहा है कि पच्चीस परसेंट ऐसे हैं जो दोनों में पास हुए हैं, तो सबसे पहले आप दोनों वालों को भरोगे। ठीक है, और डायग्राम आप उसके लिए बनाओगे जो कॉमन वाली वैल्यू दे रखी है। कॉमन दे रखा है दोनों में पास, हालांकि यहाँ तो सभी पास हैं तो पास के लिए ही डायग्राम बनेगा। अगर आपको ऐसा दे रखा होता कि ये संस्कृत में पास हुए हैं, ये हिंदी में फेल हुए हैं, ये पास हुए हैं और इतने दोनों में फेल हुए हैं, तो भाई आप फेल के लिए डायग्राम बनाना। ठीक है, समझ में आ रही है ना? नहीं आ रही तो धीरे धीरे समझ में आ जाएगा, घबराने की ज़रूरत नहीं है। आप सबसे पहले मिडिल में भरोगे ट्वेंटी फाइव, क्योंकि ये जो कॉमन है ये पच्चीस थे। हिंदी में कुल मिलाकर के साठ पास हुए थे और पच्चीस मैंने कर दिया तो थर्टी फाइव हुए हिंदी में पास। पैंतालीस यहाँ से तो बीस हुए यहाँ पास। ये डायग्राम बन गया पास का। तो जो टोटल पास हुए हैं, जो टोटल पास हुए हैं वो कितना हुआ है, थर्टी फाइव प्लस के ट्वेंटी फाइव प्लस के ट्वेंटी। ठीक है, एट्टी परसेंट स्टूडेंट आपके पास हो गए। फेल कितने हुए होंगे, क्योंकि कोई भी वैल्यू ओरिजिनल हंड्रेड परसेंट होती है, तो फेल जो हुए होंगे वो हुए होंगे ट्वेंटी परसेंट। ठीक है, अच्छा आपने एक बात नोटिस की कि मैंने पिछली बार दोनों को ऐड करके कॉमन घटाया था, तो क्यों घटाया था? देखो मैंने इस वजह से कॉमन को घटाया था कि हमने हिंदी लिया था साठ परसेंट, ठीक है, ये 60 था, हमने ये लिया था 45%। तो आपने एक बार नोटिस की कि ये जो 25 है ये एक बार इसके साथ भी जुड़ गया था और एक बार इसके साथ भी, जबकि लेना तो मुझे एक ही बार था ना, तो इस वजह से मैंने उसे 25 को घटाया था और ये पास के लिए वैल्यू बनी 80। फेल के लिए कितनी बनेगी? फेल के लिए बनेगी 20, 80 माइनस घटा दोगे तो फेल के लिए आ जाएगा। उम्मीद करता हूँ ये वाला क्वेश्चन आपकी समझ में आ गया होगा, इसे नोट कर लो। आगे बढ़ते हैं। देखो समझ गए ना, इसे नोट हो गया होगा। नोट ना हुआ करे तो फिर वीडियो को पॉज कर लिया करो, ठीक है। देखो क्वेश्चन क्या कह रहा है, in an examination 70% of candidate passed in English and 80% passed in mathematics, 10% failed in both subject. अब मैं जो डायग्राम बनाऊंगा वो कॉमन वालों के लिए बनाऊंगा, यानी डायग्राम बनेगा फेल का, ठीक है। तो आपको पता है ऐसे करके एक डायग्राम मैंने ये बना दिया, दूसरा ये बना दिया। मेरे पास जो कॉमन वैल्यू है वो फेल वाली है, तो मैं डायग्राम पास का ना बना के फेल के लिए बनाऊंगा। वो बता रहा है कि 10% दोनों में फेल हुए हैं, तो 10 मैंने यहाँ भर दिया, ये डायग्राम है फेल के लिए, ठीक है। 70% कैंडिडेट पास हुए हैं इंग्लिश में, तो इंग्लिश में फेल कितने हुए होंगे भाई, 30%। और मैथमेटिक्स में फेल कितने हुए होंगे, 20%, क्योंकि 80% पास हुए हैं। बस आप फेल के लिए भर दो। ये टोटल डायग्राम 30 के लिए है, 10 आपने भर दिया तो 20 ये आ गया। इसका मैथमेटिक्स में ये फेल के लिए 20 टोटल था और 10 कॉमन थे, तो यहाँ केवल फेल होने वाले बच्चे 10। अरे यहाँ तक क्लियर हुई है। अब इसके बाद में आप इन्हें ऐड कर लो तो 40% स्टूडेंट्स फेल हुए हैं, ठीक है। तो भाई पास कितने हुए होंगे, पास्ड दोनों में अगर मैं बात करता हूं तो 60% पास हुए होंगे, ठीक है। आपसे क्या पूछ रहा था, हाँ, यदि 144 प्रतियोगी दोनों विषयों में सफल रहे हैं, दोनों विषयों में सफल रहे हैं 144 प्रतियोगी, तो यानी ये जो 60% की वैल्यू है ये 144 के बराबर है। तो प्रतियोगी की कुल संख्या क्या थी, यानी कितने विद्यार्थियों ने भाग लिया, ये आपसे पूछ रहा है। तो टोटल की मैं बात करता हूं भाई, तो 144 बटे साठ इंटू हंड्रेड अब आप देखोगे परसेंटेज नहीं है तो कैलकुलेशन है, तो छः चौबीस छिक्के एक सौ चवालीस, दो सौ चालीस आपका आंसर आ जाएगा। ये था आंसर। बात यहाँ तक समझ में आई? अगर नहीं आई तो एक बार फिर से समझ लो। डायग्राम मैं उसके लिए बनाऊंगा जो मुझे कॉमन वैल्यू दे रखी है, और कॉमन वैल्यू है मेरी फेल वाली। पास सत्तर हुए थे इंग्लिश में तो तीस फेल हुए, पास अस्सी हुए थे मैथ में तो बीस फेल हुए, दोनों में दस कॉमन फेल था तो चालीस परसेंट टोटल फेल हो गए, साठ परसेंट पास हुए, जिनकी जो कीम, जिनकी जो वैल्यू है एक सौ चवालीस के बराबर है। आपसे पूछ रहा है कुल कितने कॉम्पिटिटिव, कितने अभ्यर्थी थे, तो कितने थे, चालीस परसेंट की वैल्यू से आप क्या करोगे, एक परसेंट की निकाल दोगे तो साठ से डिवाइड कर दोगे, देन आफ्टर आप सौ से गुणा करके टोटल निकाल दोगे। देखो एक परीक्षा में साठ प्रतिशत छात्र अंग्रेजी में तथा सत्तर प्रतिशत छात्र गणित में सफल हुए, लेकिन बीस प्रतिशत छात्र दोनों विषयों में असफल हो गए। देखा आपने पहले क्वेश्चन में सफल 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 इस तरीके से था, लेकिन मैं डायग्राम में आपके लिए बता रहा हूं कि असफल जो कॉमन वैल्यू है उसके लिए बनाना है। इस वाले में भी कॉमन वैल्यू क्या है, असफल की है। तो अंग्रेजी और गणित की बात है, ये इंग्लिश के लिए मैंने बना दिया और, और ये मैंने मैथ के लिए बना दिया। और डायग्राम किसके लिए बन रहा है, डायग्राम फेल वालों के लिए बन रहा है। तो साठ प्रतिशत छात्र पास हुए हैं तो चालीस फेल हुए होंगे, और मैथ में सत्तर प्रतिशत छात्र सफल हुए हैं तो तीस फेल हुए होंगे, जबकि दोनों विषयों में बीस प्रतिशत फेल हुए हैं। तो भैया बीस कॉमन है तो बीस मैंने यहाँ भर दिया। अब इसको मुझे साठ बनाने के लिए यहाँ चालीस और लिखना पड़ेगा, और इसको सॉरी फेल के लिए डायग्राम बन रहा है, चालीस बनाने के लिए मुझे यहाँ ट्वेंटी और लिखना पड़ेगा, और फेल के लिए यहाँ मुझे टेन लिखना पड़ेगा। ठीक है, तो अब मैथमेटिक्स में टोटल तीस परसेंट फेल हुए, जबकि इंग्लिश में चालीस परसेंट फेल हो गए। ठीक है, आगे क्वेश्चन देखो क्या कहता है, यदि पच्चीस सौ छात्र दोनों विषयों में सफल हुए, इस बार फिर से सक्सेस की बात कर रहा है, तो फेल कितने हुए हैं भाई, फेल हुए हैं फिफ्टी परसेंट, चालीस और दस पचास, पास भी हुए होंगे फिफ्टी परसेंट, और इन फिफ्टी परसेंट की जो वैल्यू है वो पच्चीस सौ है। ठीक है, तो टोटल कैंडिडेट कितने आ गए, ये हो जाएंगे, जस्ट डबल कर दो हंड्रेड परसेंट के लिए, तो कितना हो जाएगा पाँच हज़ार। इतना सा था भाई ये क्वेश्चन, आप समझ पाए? तो पाँच हज़ार थे टोटल विद्यार्थी। चलो आगे बढ़ लेते हैं। मैं देखो, मुझे जहाँ लगता है कि आप में कन्फ्यूजन आता है तो मैं उसे करा देता हूँ। जनरली बच्चों में जो कन्फ्यूजन होता है वो इस कॉमन वैल्यू को लेकर के होता है। वो उन्होंने देखा कि साठ परसेंट इंग्लिश में फेल, तो साठ वहाँ बना देंगे, सत्तर गणित में फेल तो वो भी ठीक है। अब दस परसेंट दोनों विषयों में फेल हुए हैं तो नब्बे परसेंट दोनों में पास हुए होंगे, ऐसा नहीं होता ना। तो एक सिस्टमेटिक वे में आप इसे सॉल्व करना चाहिए। छात्रों के एक समूह में सत्तर प्रतिशत छात्र अंग्रेजी और पैंसठ प्रतिशत छात्र हिंदी बोल सकते हैं। इंग्लिश बोलने वालों की जो संख्या है, स्पीक जो कर रहे हैं वो सेवेंटी परसेंट कर रहे हैं, और हिंदी जो स्पीक कर रहे हैं यानी हिंदी जो बोल रहे हैं उनकी संख्या सिक्सटी फाइव परसेंट है। ठीक है, यदि सत्ताईस परसेंट स्टूडेंट दोनों में से कोई भी भाषा नहीं बोल सकते, हाँ अब ये एक और पॉइंट आ गया कि सत्ताईस परसेंट कोई भी भाषा नहीं बोल सकते हैं, तो भाई एक और वैल्यू बना लो सत्ताईस परसेंट की, ये कोई भी भाषा नहीं बोल सकते। ठीक है, या फिर आप इसको इस तरीके से बनाओ कि ये आपने समुच्चय सिद्धांत अगर बारहवीं में मैथ रहा हो तो आपने शायद पढ़ने का प्रयास किया हो, तो उस तरीके से मैं इसे बना देता हूं। ठीक है, समुच्चय की तरह से मैं इसे आपको डिफाइन कर देता हूं। ये लो, ठीक है, इंग्लिश बोलने वालों की जो संख्या है वो सत्तर है, इंग्लिश सत्तर, ये इंग्लिश के लिए डायग्राम है, ये सर्किल इंग्लिश के लिए है सत्तर, और ये मैथ के लिए है, सॉरी हिंदी के लिए है पैंसठ, ठीक है ना, ये पैंसठ है। और इसके बाहर जो बचे हुए हैं ये वो हैं जो बोल सकते हैं, इसके बाहर कुछ ऐसे भी हैं जो नहीं बोल सकते, तो वो सत्ताईस स्टूडेंट ऐसे हैं जो कोई भी भाषा नहीं बोल सकते। आप चाहो तो इसको लिख लेना कि कोई भी भाषा नहीं बोल सकते। ठीक है जी।
हाँ, तो कितने प्रतिशत छात्र दोनों भाषाएं बोल सकते हैं, ये आपसे पूछ रहा है। अब आप एक बात बताओ, सत्तर परसेंट अंग्रेजी बोलने वाले हैं, पैंसठ परसेंट हिंदी बोलने वाले हैं, सत्ताईस कोई भी भाषा नहीं बोल रहे हैं, तो इसका मतलब टोटल कितने परसेंट स्टूडेंट बैठे? सात और पाँच बारह का दो, सात और छः तेरह और दो पंद्रह और एक सोलह, यानी ये बैठे एक सौ बासठ परसेंट स्टूडेंट। जबकि ओरिजिनल वास्तविकता में कोई भी नंबर कैसा होता है, ओरिजिनल सौ परसेंट होता है। तो इसका मतलब बासठ परसेंट स्टूडेंट दोनों भाषाएं बोल सकते हैं। ठीक है, क्लियर हुई ये बात। अब आप इसको देखोगे कि ये सिक्सटी टू तो ये एट हो जाएगा, ये थ्री हो जाएगा और ये ट्वेंटी सेवन। आप इनको ऐड करोगे तो ये हंड्रेड परसेंट ही बैठेगा। ठीक है, तो कितने विद्यार्थी ऐसे हुए जो दोनों भाषाएं बोल सकते हैं? सिक्सटी टू। बात समझ में आ गई। ये इंग्लिश जोड़ दिया, हिंदी जोड़ दिया और ये जो ना बोलने वाली भाषा है वो भी जोड़ दिया। जो ज़्यादा आया सौ परसेंट से वही कॉमन वाली वैल्यू होगी। ठीक है, इसके बाद में ऐसा ही क्वेश्चन है, एक परीक्षा में बावन प्रतिशत छात्र हिंदी में तथा बयालीस प्रतिशत छात्र अंग्रेजी में असफल हो जाते हैं। ठीक है, ये नोट हो ही गया होगा। समझो इसे, एक परीक्षा में बावन प्रतिशत छात्र हिंदी में, हिंदी में बावन परसेंट और बयालीस परसेंट स्टूडेंट इंग्लिश में असफल हो जाते हैं। ये इंग्लिश में बयालीस परसेंट असफल हो जाते हैं। सत्रह प्रतिशत छात्र दोनों विषयों में असफल हो जाते हैं। देखा, इस बार बिल्कुल सारी चीज़ें सेम मिल गई, यानी ये भी फेल वाली बात हो गई, ये भी फेल वाली बन गई, लेकिन यहाँ पे भी फेल वाली दे रखी है, तो आप डायग्राम फेल के लिए ही बना रहे हो, तो आपको कुछ करना ही नहीं है। सत्रह प्रतिशत दोनों में असफल हो जाते हैं, तो भाई सिंपल सी बात यह है कि ये बचेगा थर्टी फाइव, केवल हिंदी में थर्टी फाइव और इंग्लिश में अगर आप देखोगे तो ट्वेंटी फाइव। अब आप इनको ऐड कर लो, तो कितने प्रतिशत छात्र दोनों विषयों में सफल हुए? तो आप इसको, ये फेल के लिए आपने डायग्राम बनाया है तो कितना हो जाएगा, फेल कितने हुए, ट्वेंटी फाइव, थर्टी फाइव यानी सिक्सटी और सेवनटीन, सेवेंटी सेवन परसेंट फेल हुए हैं, तो पास कितने परसेंट हुए हैं, ट्वेंटी थ्री परसेंट। सौ में से घटा के ट्वेंटी थ्री परसेंट पास पे आ गए हम। उम्मीद करता हूँ ये बात आपकी समझ में आ गई होगी। चलिए आगे बढ़ते हैं।
अब देखो पास और फेल में एक और तरीके के क्वेश्चन फ्रेम होते हैं जिन्हें देखिए आप, जैसे कि एक व्यक्ति ने कुछ अंक प्राप्त किए और वो कुछ नंबर से फेल हो गया, दूसरे ने किए या तो वो फेल हुआ या पास हुआ। इस तरीके के क्वेश्चन भी बनते हैं। एक परीक्षा में उत्तीर्ण होने के लिए 40% अंक अनिवार्य हैं, ठीक है, कितना? 40%। एक प्रतियोगी को 220% अंक, सॉरी 220 अंक मिला और वह 20 अंकों से असफल हो गया, तो परीक्षा में अधिकतम अंक कितने हैं? देखो पास होने के लिए क्या कंडीशन है, उसे 40% मार्क्स चाहिए, ठीक है। अब उस व्यक्ति के हैं 220 मार्क्स और 20 नंबर से फेल हुआ है, ठीक है। इसका मतलब अगर उसके 20 नंबर और होते तो वो पास हो जाता, तो उसके कितने नंबर और होने चाहिए थे? उसके नंबर होने चाहिए थे 20 ज़्यादा, यानी 240, तब जाके वो पास होता। ये है पासिंग मार्क्स। अभी अब पास 40% पर हो रहा है तो इसका मतलब 40% की जो वैल्यू है वो तो 240 है और 100% की जो वैल्यू आ जाएगी वो कितनी आ जाएगी फिर 600। 40 से भाग करके 60 से गुणा कर दो, 600 आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। कितना आसान था। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है एक छात्र को परीक्षा में पास होने के लिए कुल 33% अंक चाहिए, वह टोटल 25% अंक प्राप्त करता है और 40 अंक से फेल हो जाता है, तो टोटल नंबर ऑफ मार्क्स क्या थे, यानी मैक्सिमम मार्क्स आपसे पूछ रहा है। भाई पास होने के लिए चाहिए 33%। अरे बात समझ में आ रही है ना, ठीक है। अब उस व्यक्ति ने 25% तो ले आया वो, तो पास होने के लिए और कितने चाहिए थे, 8% और चाहिए होंगे ना, लेकिन वह 40 अंकों से असफल हो गया। अगर आप ये बात देखते हो कि वो या तो 8% से असफल हुआ या फिर 40 नंबर से असफल हुआ, तो इसका मतलब यह है कि 8% की जो वैल्यू है वो 40 अंक के बराबर हो जाएगी और 100% की जो वैल्यू हो जाएगी चालीस बटे आठ इंटू हंड्रेड, और आप इसे देखोगे तो 500।
मैक्सिमम मार्क्स 500 होंगे परीक्षा में। इस क्वेश्चन को आप समझ पाए? ठीक है, twenty, twenty five plus eight percent में ही तो डिवाइड करोगे और 8% से फेल हुआ है, जबकि वो बता रहा है कि 40 अंक से असफल हुआ है। 8% की वैल्यू 40 के बराबर रख दी आपने। ठीक है, इसके बाद आगे बढ़ते हैं। यदि किसी परीक्षा को, यदि किसी प्रतियोगी को एक परीक्षा में 20% अंक प्राप्त होते हैं और वह 30 अंकों से असफल हो जाता है, यानी जिस व्यक्ति को 20% अंक मिले हैं वो 30 अंक से फेल हो गया। कहने का मतलब यह है कि 20% प्लस 30 अंक ये होंगे उसके पासिंग मार्क्स। लेकिन दूसरे प्रतियोगी को 32% अंक प्राप्त होते हैं और उसके जो अंक आते हैं पासिंग मार्क्स से 42 ज्यादा आते हैं। ठीक है, देन पासिंग मार्क्स, ठीक है ना, the percent of passing marks is, तो वो ये पूछना चाह रहा है कि व्यक्ति कितने प्रतिशत पर पास होगा। ठीक है, यानी पासिंग प्रतिशत क्या होगा। तो पासिंग प्रतिशत आपसे पूछा है, मैं आपको 100% भी बताऊंगा, यानी टोटल कितने मार्क्स होते हैं ये बात भी बता दूंगा। अब आप एक बात देखो कि यहाँ से यहाँ तक किसी व्यक्ति को बढ़ने में कितने नंबर बढ़ाने पड़े, 20 से 32%। इसका मतलब उसके जो दूसरे वाला व्यक्ति था उसके 12% ज़्यादा नंबर थे। यहाँ नंबर कितने थे? अब आप ये कहोगे कि सर यहाँ भी 12 ज़्यादा थे, नहीं भाई गलत है। आप एक बात सोचो कि सपोज आपको 100 नंबर चाहिए पास होने के लिए, सपोज एक मैं मान के चल रहा हूँ। अब यहाँ मतलब अगर 100 जिसके आ गए वो एग्जैक्ट पास हो गया। पहले वाला व्यक्ति 30 नंबर से फेल हुआ तो इसका मतलब उसके कितने आए होंगे 70। दूसरे वाला व्यक्ति 42 नंबर ज़्यादा लेके आया है तो इसका मतलब पास होने से उसके कितने आ गए 142। 100 पर कोई भी व्यक्ति एग्जैक्ट पास होता है, ये 70 हो गए और उसके 42 ज़्यादा हो गए तो 142 मार्क्स आ गए। अच्छा एक बात बताओ, डिफरेंस तो 12% का ही है, यही 12% में अंतर का अ, कितना अंतर आ गया? आप अंतर देखोगे तो बयालीस प्लस के बयालीस प्लस के 30, यानी यहाँ से आप 30 चलोगे या आप 142 में से सीधे 70 घटाओगे तो 72 नंबर का अंतर आ गया। क्लियर हुई ये बात? वैसे भी आपको पता है, अगर आपको नियम के अनुसार चलोगे 42 प्लस का है, में से माइनस का माइनस का 30 घटाओगे तो 72 आ जाता है। अरे ये तो कम पड़ रहा है ना, तो ये बात तो आपको पता ही होगा।
चलिए अब हम इसको देखते हैं। तो बारह परसेंट की वैल्यू आ गई भाई बहत्तर, तो एक परसेंट की वैल्यू कितनी आ जाएगी, छः। ठीक है, तो वो क्वेश्चन भी मैं आपको डिस्कस कर रहा हूं जिसकी ज़रूरत नहीं है कि सौ परसेंट की वैल्यू क्या होगी। तो सौ परसेंट के लिए आपको क्या मिलेगा, सौ परसेंट का मतलब हो जाएगा छः सौ, यानी उस परीक्षा में छः सौ अंक मैक्सिमम होंगे। क्लियर हुई ये बात? ठीक है, लेकिन आपसे ये तो पूछ ही नहीं रहा था, ये तो मैंने बस वैसे ही निकाल दिया है। पासिंग परसेंट पूछ रहा है। पासिंग परसेंट का मतलब है कि जितने नंबर हैं उसमें एक प्रतिशत की वैल्यू से डिवाइड कर दो, तो बीस प्रतिशत प्लस तीस नंबर और चाहिए तो जोड़ दिए मैंने, और एक प्रतिशत की वैल्यू कितनी है, छः, तो पासिंग प्रतिशत कितने हो जाएंगे, पच्चीस प्रतिशत। ये आ जाएगा आपका आंसर। उम्मीद करता हूं ये बात आप समझ पाए होंगे। ठीक है, इसे नोट कर लो। बढ़ते हैं आगे। एक प्रतियोगी को तीस प्रतिशत अंक प्राप्त होते हैं और वह पांच अंकों से असफल हो जाता है, यानी जिसको तीस प्रतिशत अंक मिले हैं वो पांच अंकों से फेल हो गया। कहने का मतलब है कि पास कितने पर होगा, तीस परसेंट प्लस पांच नंबर। ठीक है, इसके बाद दूसरे प्रतियोगी को चालीस प्रतिशत अंक मिले हैं और इसका स्टेटस क्या है, उससे उत्तीर्ण से दस अंक अधिक प्राप्त हुए हैं, यानी अगर उसके नंबर दस कम भी होते तब भी वो पास हो जाता। क्लियर हुई ये बात? तो आपसे पूछा है कि उत्तीर्ण अंक क्या है, यानी पास होने के लिए कितने नंबर की रिक्वायरमेंट है। इस बार नंबर की रिक्वायरमेंट आपसे पूछ रहा है पास होने के लिए। तो भाई सिंपल सी बात है, आपको यहाँ तो डिफरेंस ही निकालना है और ये डिफरेंस आ रहा है टेन परसेंट, यहाँ डिफरेंस कितना आ रहा है फिफ्टीन मार्क्स। समझना बात को, क्योंकि अगर पासिंग मार्क्स सौ थे तो पहले के पाँच नंबर कम पचानवे आए और दूसरे के एक सौ दस, डिफरेंस कितना आ रहा है पंद्रह नंबर का। तो एक परसेंट की जो वैल्यू आ जाएगी वो कितना आ जाएगा, या आप सीधे सीधे पहले यही कर लो कि दस परसेंट की वैल्यू पंद्रह है। ठीक है, पासिंग मार्क्स तो आपसे पूछा है, पासिंग मार्क्स आप क्या निकाल सकते हो कि तीस परसेंट निकाल के पाँच नंबर और ऐड कर दो। तो तीस परसेंट निकालने के लिए आपने यहाँ तीन से गुणा किया तो ये हो गया तीस परसेंट। अब यहाँ भी आप तीन से कर दो तो पैंतालीस, और ये तीस परसेंट लाने वाला व्यक्ति भी पाँच नंबर से फेल हुआ था, इसका मतलब इसमें भी आप पाँच ऐड कर दो, कितना हो गया पासिंग मार्क्स पचास। ठीक है, पासिंग मार्क्स कितने हो गए पचास। ठीक है जी, नोट कर लो इसे, फिर चलते हैं आगे।